इस वक आप देख रहें असलाम भाय टाइरी और अब यकीन जाने मुझे इस जगह जो है किसी फिल्मी कहानी ये फिल्मी सिचुएशन से काम नहीं लग रही है हम लोग यहां मौझे गोलडा रेलवे स्टेशन पर जो के इसको तारीफ सुनने के लिए आपको यहां पर आना प कि मैंनेजमन को जाता है वहां एक शेक्स का नλάम मेला चाहूंगी जिनुन की स्क्रेक्टे इसको में इना करने का यहां कि इसका ट्रखवाली करनी है इसको कैसे अवाम के लिए सब्भाल के रखना है उनका नाम निला भी बहुत जरूरी है मेर साथ मौझूद है गोलवा रेलवे स्टेशन के स्टेशन मास्टर मोहमद इम्रान साब असलाम लेकुम सर्व जी वालेकुम सर्व सर्व पहले तो इस स्टेशन के वारे में बताएगे फिर आपके हवाले से भी हम जाना चाहेंगी कि यह कब तामीर वास उन्हें अठार्मी सदी की यहांगी आकिटेक्ट्चर है पाकसान रेलवे में इस पौशन में 1861 में यूज सीがとうये इसकंवतल हुआ और 1881 में इस स्टेशन को तामीर किया गया ये लाइन आपके सकते हैं के 1881 में यहांपे लगाई गई Since then 1881 पाकिस्तान रेलवेस के दिम्यान में और इसलामबाद के और इसके गिर्द और नवह के लोगों के दिम्यान में रोमेंस का अगाज हुआ उस वक्त से अब तक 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 140 साल गुज़र चुके हैं और ये आम अवाम के लिए रेलवे के सफ़र एक बड़ा फैसिनेटिंग है और इसके लिए ये फैसिनेटिंग रहा है और अभी तक है कि लोग इसमें राइट करते हुए बहुत खुशी महसूस करते हैं और बहुत अच्छा फीड़बैक देते हैं अच्छा ये जो अट तारीखी का ऐसासा है क्योंकि एक अठारमी सदी की आप इक हमारते नजरा आरी है द्रख OF लेंग इत्ने पराने पराने से हैं। इसको मिन्टेंटिंग उप कैसे करते हैं और स्टाफ कितना होगा इस में इसकी मिंटेनस में असल में डिफेर्ट लेवल पे डिफेर्ट लोग जो इब इसे डालते हैं जिसरे आपके को इसके डि जोते हैं। जो आपके पर इसके वाट hospitality क deficits कर दे इसके सफाई के लिए अलादा बने हैं। उसके लवाँ हमारे हाइली ट्रेंड ओफिशल्स जोंसे हैं उनके साथ उनकी जो वर्कफोर्स है जिसमें मैं हो गया मेरे आगे जो मजीद स्टाफ है आगे तो हम तमाम मिल के इसकी ट्रेंड वर्किंग को भी मिंटें रखते हैं जिसमें लोग सिफर सभी के से अपना ट्रैवल पूरा कर सके और इस जगह को भी हम खुक्सूरत बनाने में अपनी तरसे भरपूर कोशिश करते हैं लेकिन इसका सहरा थोड़ा समारे ओफिसल्स के सर भी तो यह काम यहां पर भी होता है दुलने दुले पहुंचाते हैं शूट के लिए असल में जैसे मैंने कहाना है कि यह पाक्सान वेल्वेस का जूंसा है बड़ा फैसिनेटिंग है लोगों के लिए तो इसी तरीके से जो इनके पॉइंट से जैसे जश लाइकि स्टेशन है ठ जो इसको बड़ा इसको देख एक भी वी टूगराफी कर देखने है ठीक है इसी तरीके से जो दूसरी इसाओट के पीपल एलियर पीपल होगी जो बेरलशूड का इजकर ट्रेंड झाओं है ठीक है तो आपन एर में यहां नेचर आप मिलेगी और जहां भी ट्रें से मतलग कोई पॉइंट है या ट्रेजन कहीं से गुज़र ही तो आलवेस फैसिनेटिंग है लोगों के लिए तो उसको उसमें अपने सिनिमाटर ग्राफी में लेना चाहते है इसको जंग्शन स्टेशन कहते हैं वो क्या होता है जंग्शन मीन्स कि आपकी जो ट्रैक है वो दो तीन हिस से स्टेशन से उससे अपनी होई है तो टौर्ड गया है तो तो यहां से होते ही हैं हमारी दुबावा मुलतान के दरफ निकल्य है तो जहां से अमारी एक लाइन एक स्ट्रा निकल रही है में लाइन से बॉंच्छ लाइन उसको जंखन करते हैं ठीक है अच्छा कोई कि यह चीजे हो तो मजीद खुबसुर्टी स्टेशन हो सकता है जी कमी तो जखें पोटेंशिल तो हर चीज में हमेशा अलवेस मुझूद वैता है ठीक है यहां थोड़ा साम में सिक्यूर्टी के वाले से सम्टाइम्स वोगों के तोड़ा साम है डिफिकल्टी होती है तो ले सही है यह शहर भी है यह मुल्क भी है असल में यहां दो किसम की अवामगा में बड़ा वाज़ फरक महसूस होता है ठीक है एक तो जो यहां के गिवद नवा के लोग है ठीक है वो जैसे मैंने भी जिकर कि है कि हमारे जंड बसाल कोहार्ट और ऑनवर्ड मियावाली कुंदि यहां के स्वावी जयादा है ठीक है तो यह ज़र बैकवर्ड अविया से थोड़ा सा होता है तो वहां के लोग हैं तो बहुत अच्छे है मिलन साव रहन सब कुछ है बड़ इतने नहीं ठीक है तो उनका एक जगह बैठाना ठीक है सम टाम्स काने के बाद वही वैपर सपेक सब्सक्राइब है तो यहां पर दो मुझे गैलरी नजर आ रही है इनके बारे में ताइंगे मुजियम के हवाले से यह मुजियम 2003 में हमारे जीम सापका अश्वाख खटक साब ने शेखशी साब के दोर में स्टार्ट किया यहां बेसिक एक तो बनाने का मकसद यह था कि यह स्टेशन थोड़ सा शेहर से हटके है सेकंड इसको स्लंबाद टच करता है तो मुजियम जहां भी होगा तो इसको ज्यादा पर डिलिके लोगों की डिमार्ड है यह तो इसमें जो चीजें रखे की हैं उन लोगों की एट्रेक्शन के लिए वह एट्रेक्शन के बाइस बनत सब्सक्राइब करें लोगों को अपने हम जो नई जनुरेशन आ रही है वो अपने परानी पीशे की तरह देखें उनको पता लगे कि हम किस दोर से निकलकर आगे कौन से पिवड में जा रहे हैं आगे तो बहुत शुक्रिया आपका हमने इतना सारा टाइम भी लिया मस्रू भी होते हैं तो अब आप में खत गैल्वरीज देख लेते हैं ठीक है थेंक्यू जी थेंक्यू वन सेकें आप शुक्रिया चीद चाहिए